कभी आना, हम तुम्हें मोहब्बतों का अखाड़ा दिखाएंगे, पूरे हिंदुस्तान में नहीं मिलेगा ऐसा हम तुम्हें chhindwara दिखाएंगे।
यहाँ पर ऐसा नहीं है कि मुस्लिमों को छोड़ दिया जाता है या सिर्फ हिंदू भाई लोगों को दिया जाता है, यहाँ पर इक्वली सब लोगों को दिया जाता है।
हमारे chhindwara के साथ ये भेदभाव किया जाता है, देखा जाता है कि हमारे इतने भी बड़े प्रोजेक्ट्स लॉन्च होते हैं तो वहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट की तरह उसको डिस्कार्ड कर दिया जाता है, उसको काट दिया जाता है।
निगम में ऊपर गवर्नमेंट भाजपा की पेमेंट ही नहीं आ पा रही थी, कर्मचारी वैसे परेशान थे, अब आ गए भाजपा में, अब सब काम होंगे।
पहले साढ़े चार सौ रुपये सिलेंडर था तो बीजेपी वाले सिलेंडर लेके घूमते थे, अब देखो साढ़े आठ सौ रुपये, फिर भी महंगाई है, ग्यारह सौ रुपये, और वो भी कुछ दिनों के लिए, वो तो पंद्रह सौ जाएगा सिलेंडर।
Kamal nath जी की सरकार को जो गिराया गया और उसके बाद उसके बाद ये बताया गया कि अब कोरोना आ गया है, अब हम लगाएंगे क्वारंटाइन।
पचास साल में बताओ कोई मुसलमान में एक भी सरकारी नौकरी kamal nath जी ने लगाए हैं क्या?
ना ये जवान लड़के जितने पढ़े लिखे हुए बेरोजगारी की हालत में घूम रहे हैं, काय का रोजगार है यहाँ पर? गाड़ी भरे, मिस्त्रीगिरी करें, ऑटो चला लें, बड़ा पाव तो बेच ही रहे।
सरकार रोक रही है तनख्वाह?
सरकार जब उनका विधायक नहीं तो क्यों देगी?
ऐसा लग रहा है कि अब प्रेम जो है bunty sahu जी की तरफ है।
Chhindwara में रुख अभी nakul nath जी की तरफ है, वो सांसद का चुनाव जीतेंगे।
Lallantop चुनाव यात्रा पावर्ड बाय मंगलदीप। प्रार्थना की महक, प्रार्थना के बाद भी।
तो बढ़िया सा माहौल है, खुशनुमा सा माहौल है। पीछे पीछे एक बार अगर आप दिखाएं तो ये बढ़िया यहाँ पर शेरवानी, कुर्ते, सब सब चीज़ों की स्टॉल वगैरह, शॉप वगैरह लगी हुई है, है ना। एक वो पीछे एक टूटा टूटा सा भी कुछ नज़र आ रहा है, वहाँ पर अतिक्रमण की कार्रवाई हुई है कुछ दिनों पहले। वहाँ पर एक कुछ दुकानें हुआ करती थी बहुत बढ़िया, तो वहाँ पे चाय के लिए जमघट लगती थी, लोग बाग बातचीत करते थे। हालांकि अतिक्रमण कार्रवाई हुई और टूट गई। तो मेरे हमारे साथ यहाँ पर बहुत सारे लोग मौजूद हैं जो chhindwara से हैं। ये chhindwara का इलाका है, राज टॉकीज़ वाला इलाका बोलते हैं ना इसे, राज टॉकीज़ वाला इलाका बिल्कुल। इसके बिल्कुल ठीक पीछे वहाँ पर chhindwara की सबसे बड़ी मस्जिद है, रिसाला मस्जिद। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इधर एक मज़ार है, भैया जी की मज़ार है, है ना, दरगाह है उनकी। तो ये पूरा इलाका है, हमारे साथ लोग हैं। तो आ, कैसी रही ईद बताइए सबसे पहले तो।
बहुत शानदार रही, काफ़ी अच्छा रहा। बस बारिश की वजह से ईदगाह में प्रॉपर नमाज नहीं हो पाई, लेकिन ईद बहुत अच्छी रही।
ईद ईदगाह में नमाज नहीं हो पाई प्रॉपरली। हाँ। आपकी आपकी कैसी रही?
बहुत अच्छी रही, बस थोड़ा सा माहौल ख़राब था, बाकी हर मस्जिदों में, नमाजें अदा करी गई अच्छे से।
बहुत अच्छी रही। मस्जिदों में हुई होगी अच्छा यार, ये इलाका जो है, ये इलाका बड़ा ख़ास सा नज़र आता है। मतलब यहाँ पर मैंने सुना है कि पूरा सब लोग रहते हैं, है ना। तो क्या है मतलब इस इलाके के बारे में थोड़ा सा हमें बताइए।
देखिए, अगर टेक्सटाइल इंडस्ट्री के मामले में इलाका बोला जाए तो जहाँ दूल्हे सस्ते हैं ये वो जगह है। यहाँ पे शेरवानी या जेंट्स, कपड़ों से रिलेटेड यहाँ पे जितनी भी दुकानें हैं, मतलब शहर के अगर कोई दूल्हे सजाते हैं तो राज टाकीज के इलाके के टेलर्स और यहाँ की दुकान वाले सजाते हैं। इसके अलावा यहाँ की जो रौनक है वो देखते ही बनती है। ईद का त्यौहार जा चुका है लेकिन रौनक आज भी आप मार्केट में देख सकते हैं बहुत अच्छी तरह से।
त्यौहार जा चुका है, यहाँ पे रौनक हमेशा ही रहती है इसी तरह, है ना। और भाई यहाँ पे ये जो है राज टॉकीज़ की जो बात हो रही है, किधर है वो टॉकीज़ बताइए? कहाँ पीछे वहाँ पर है? अच्छा, चलती है अभी भी टॉकीज़?
नहीं, बंद है।
टॉकीज़ नहीं चलती, फिर भी नाम इसी उसी नाम से फेमस है, है ना।
राज टाकीज से फेमस है।
अच्छा, तो ये जो chhindwara है अभी मतलब बड़ा स्पेशल सा कुछ यहाँ पर रौनक वौनक लगी हुई है। chhindwara में आप लोगों को फील कैसा होता है? अच्छा, क्या किस तरह से लगता है? मतलब
अदर शहरों के मुकाबले में अगर देखा जाए तो chhindwara में माहौल बहुत शांत है। यहाँ के लोग बहुत अमन पसंद लोग हैं। और मेरा नाम अमन खान ही है, इसलिए मैं कह सकता हूँ अमन पसंद लोग हैं और काफ़ी अच्छे लोग हैं।
अमन पसंद। आपका नाम क्या है?
यहाँ कोई ऐसा भेदभाव जैसी चीज़ें नहीं हैं और हर तरीके से हर तरीके से एक सौहार्द का माहौल रहता है यहाँ पे हमेशा, और हम लोग काफ़ी अच्छे से शांति और सुकून से रहते हैं। और अदर बड़े शहरों के मुकाबले में chhindwara में काफ़ी अच्छा माहौल है अभी के समय में।
मैं देखता हूँ यहाँ से अगर हम लोग सीधे निकलते हैं थोड़ा सा मुड़ के वहाँ से, तो छोटी बाज़ार वाला इलाका आता है, है ना।
छोटी बाज़ार वाला
ये है यहाँ का सबसे बड़ी, यहाँ सबसे बड़ी मस्जिद, और छोटी बाज़ार में अगर हम जाते हैं तो यहाँ का सबसे बड़ा राम मंदिर वहीं पर है, है ना।
हाँ, छोटी माता राम मंदिर है, क्योंकि यहाँ के लोग काफ़ी अमन पसंद रहे हैं और साथ में जितने भी त्यौहार हैं लगभग हम साथ मिलके मनाते हैं।
तो
हम अगर वहाँ उनके यहाँ दिवाली मनाने जाते हैं तो वो हमारे यहाँ ईद मनाने के लिए आते हैं। बस ये भाईचारा बरकरार रहे, बस इसी की दुआएं हैं मेरे लिए तो।
अच्छा, आ, आप क्या कहना चाहेंगे इस माहौल के बारे में, chhindwara का जो माहौल?
देखिए, आपने जिस माहौल की बात की इसके लिए तो मैंने कभी कलम चलाया था, अगर इजाज़त हो तो चंद अशार रख दूं आपके।
हाँ बताइए, सुनाइए बिल्कुल।
वो कुछ यूं था कि कभी आना हम तुम्हें मोहब्बतों का अखाड़ा दिखाएंगे, कभी आना हम तुम्हें मोहब्बतों का अखाड़ा दिखाएंगे, पूरे हिंदुस्तान में नहीं मिलेगा ऐसा हम तुम्हें chhindwara दिखाएंगे।
क्या बात,
कि पूरे हिंदुस्तान में नहीं मिलेगा ऐसा हम तुम्हें chhindwara दिखाएंगे। और दियों में, मोमबत्तियों में, नमाजों में जीता हूँ। कि दियों में यहाँ का इंसान कैसे जीता है मैं आपको बताना चाहूँगा कि दियों में, मोमबत्तियों में, नमाजों में जीता हूँ, मैं अपने लिखे हुए कागज़ों के अल्फाजों में जीता हूँ, अजब रस्म है अजब, अजब रिवाजों में जीता हूँ, मैं उड़ते हुए ख्वाबों के परवाज़ों में जीता हूँ, मैं इस शहर का आदमी हूँ बुलंद इरादों में जीता हूँ। कि मैं इस शहर का आदमी हूँ बुलंद इरादों पे जीता हूँ। कि सुबह होते ही अपने बिस्तर से निकल जाना, शाम होते ही उसी बिस्तर पर सिमट जाना, ये उसके लिए कितना लाजमी है। तो क्यों ना मैं आज उस पर लिखूं जो इस शहर का आदमी है।
वाह क्या बात है,
तो क्यों ना मैं आज उस पर लिखूं जो इस शहर का आदमी है कि यहाँ मोहब्बत है, जज्बात है, भाईचारा है, तरक्की की राह पर बढ़ता शहर हमारा है। अरे वे शहर और हैं जहाँ एक ज़ात दूसरी ज़ात से अनजान है, लेकिन यहाँ आपसी भाईचारा मोहब्बत ही तो हमारी पहचान है। कि यहाँ की सुबह पे कि यहाँ की सुबह पे होती रिसाला मस्जिद की वो सुकून भरी अजान है, तो वो सोमवार के दिन महाकालेश्वर की आरती मेरे शहर की पहचान है। और यहाँ से कुछ फासला तय करूँगे तो शहीद मेजर अमित ठेंगी का स्मारक मेरे वतन की शान है, हमें याद दिलाता उनका बलिदान है।
क्या बात है, हमें टेंग।
तो ऐसी गंगा जमनी तहजीब, और आपने जैसे कहा कि राम मंदिर बाजू में है और यहाँ पे रिसाला मस्जिद है, तो ये आज से नहीं है, सौ साल पहले से ये चीज़ है। रिसाला मस्जिद यहाँ की सबसे पुरानी आ, मस्जिद है और राम मंदिर भी बहुत पुराना है। इवन यहाँ पे कुछ त्योहारों को इस तरह से बनाया गया जैसे कि आ, जो गंगा जमनी तहजीब के एक निशानी के तौर पर आज भी बनाया जाता है कि वो अकबरी मस्जिद से जब भुजलिया गुजरती है तो वो भी उस रास्ते से इसलिए रह गए कि सौहार्द और आपसी भाईचारा कायम रहे।
बिल्कुल बिल्कुल।
और हमारे शहर में तो त्यौहार देखते हैं पूरा शहर सजता है, ईद मिलादुन्नबी हो या अभी जो वक्त चल रहा है रामनवमी का, तो सब मिलके ही बनता है एक तरीके से। सब अपने अपने संप्रदाय में बनाते हैं लेकिन खुशी के साथ बनाते हैं।
प्रार्थना की महक प्रार्थना के बाद भी।
आप बताइए, ये chhindwara में जो है जिस तरह की डेवलपमेंट, जैसे हमारे भाइयों ने बताया कि अमन पसंद वाली बात है, है ना, शांति स्वभाव के साथ रहते हैं, जो डेवलपमेंट की बात है, विकास की बात है, वो किस हद तक पहुंची है,
बहुत अच्छा डेवलपमेंट है यहाँ पर।
थोड़ा बताइए, एक्सप्लेन कीजिए उस चीज़ को।
यहाँ पर दो हज़ार तीन की पहले रोडें नहीं थी।
हम्म
एम पी गवर्नमेंट यहाँ पर भाजपा की बनी, शिवराज सिंह चौहान जी यहाँ पर मुख्यमंत्री बने, उसके बाद से यहाँ पर लगातार विकास के कार्य हो रहा है।
हम्म
हर योजनाओं का लाभ हर वर्ग के लोगों को मिल रहा है।
हम्म
यहाँ पर ऐसा नहीं है कि मुस्लिमों को छोड़ दिया जाता है या सिर्फ हिंदू भाई लोगों को दिया जाता है।
हम्म हम्म
यहाँ पर इक्वली सब लोगों को दिया जाता है।
हम्म
यहाँ पर किसी को भी किसी धर्म किसी वर्ग के लोगों को अलग नहीं रखा गया, सबको साथ में जोड़ के रखा गया है।
हम्म आप कहना चाह रहे हैं दो हज़ार तीन से जब से शिवराज सिंह चौहान की सरकार बनी है तब से विकास कार्य बढ़े हैं।
बिल्कुल नहीं तो उसके पहले दिग्विजय सिंह की सरकार थी, रोडों के इतने ख़राब हाल थे। यहाँ से नागपुर जाते थे तो नागपुर जाने में साढ़े तीन चार घंटे लगते थे।
हम्म
आज डेढ़ से दो घंटे में नागपुर पहुँच जाते हैं और पता भी नहीं चलता, रोड इतनी अच्छी हो गई है।
अच्छा, ये जो नागपुर हाईवे की आप बात कर रहे हैं तो उसी का उदाहरण लेते हुए बात करते हैं। नागपुर हाईवे का जो है श्रेय शुरुआत से kamal nath ले, लेकर जाते रहे हैं, क्योंकि वो सांसद थे और उस वक्त परिवहन मंत्री भी थे जब ये हाईवे का निर्माण हुआ था। अभी आप कह रहे हैं कि शिवराज सिंह चौहान की क्या मतलब इसमें क्या रिलेशन है?
आप पहले भी देख सकते हैं chhindwara का क्या हाल था और अभी देख सकते हैं कि chhindwara का क्या हाल है। लगातार यहाँ पर शिवराज सिंह चौहान जी और यहाँ के विधायक चौधरी चंद्रभान सिंह जी के द्वारा लगातार प्रयास कार्य किए गए हैं। चंद्रभान जी पी एच ई मंत्री थे, उसके बाद यहाँ पर शहरीकरण में पूरी रोड बनी।
विधायक तो अभी तो kamal nath खुद हैं।
kamal nath खुद हैं, वो आते कब हैं chhindwara में?
वो तो तीन दिन के लिए आते हैं महीने में, तीन दिन आते हैं, जितने लोग ने मिल लिए मिल लिए।
हम्म
यहाँ पर इतने लोग खड़े हैं, किसी के पास यहाँ डायरेक्ट नंबर नहीं होगा किसी का बात करने के लिए।
हम्म हम्म
वहाँ पर उनके पीए के पास जाना पड़ता है, फिर बात करना पड़ता है पीए से, पीए फिर बताएंगे, फिर आप मिलोगे। डायरेक्ट कांटेक्ट में कोई भी नहीं है। और यहाँ पर अभी जो लोकसभा के प्रत्याशी हैं vivek bunty sahu जी, उनका ऑफिस है परासिया रोड में, उनका घर भी वहीं पर है। आप आधी रात में बुलाइए उनको या फ़ोन लगाइए तो वो रात में दो बजे भी हो तो कुछ समस्या होती है तो वो समस्या का समाधान करते हैं।
नाम क्या बताया आपने?
कमरुद्दीन छोटू,
कमरुद्दीन छोटू। क्या करते हैं यहाँ पर?
मैं ट्रेवल्स है।
ट्रैवल्स है आपका। अच्छा।
नहीं, बिल्कुल नहीं। जैसा कि हमारे कमर भाई ने बताया कि chhindwara में विकास दो हज़ार तीन से हुआ है, तो मैं इस बात का खंडन करना चाहूँगा, क्योंकि जब से kamal nath, मैं एक पक्ष और विपक्ष वाली बात नहीं कहूँगा, बट जो बातें सच्चाई है उस पर बात कहूँगा, क्योंकि क- kamal nath जी इतने दिनों से हमारे यहाँ के सांसद रहे हैं, तो उन्होंने जो विकास chhindwara के लिए किया है, जितनी भी ये रोडों के प्रोजेक्ट थे, साथ ही साथ मेडिकल प्रोजेक्ट है, यूनिवर्सिटी प्रोजेक्ट है, हमारे रेमंड इंडस्ट्री है, हमारा इंडस्ट्रियल एरिया है, ये जितने भी प्रोजेक्ट्स हमारे chhindwara के अंदर आए हैं तो वो लाने वाले kamal nath जी का ही then है, मेरा मानना ऐसा है।
हम्म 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 एक बार आपने जो प्रोजेक्ट्स बताए एक बार फिर से बता सकते हैं?
हाँ, जैसे कि रेमंड इंडस्ट्री हमारे chhindwara में सौसर के पास आई है।
हम्म
अभी एक हमारे इंडस्ट्रियल का काम चल रहा है अपना नरसिंहपुर रोड पे देखेंगे आप। उसके बाद हमारा ए टी डी सी है, एफ डी डी I जो पूरे वर्ल्ड, पूरे इंडिया में सात एफ डी डी I हैं पूरे इंडिया में, एक हमारे यहाँ है, ए टी डी सी है। साथ ही साथ स्किल डेवलपमेंट सेंटर है जहाँ पे हम क्या नाम है कारें चलाना सीखते हैं, जे सी बी जैसी बड़ी बड़ी गाड़ियों को चलाना सीख रहे हैं।
हम्म
ऐसे स्किल डेवलपमेंट से रिलेटेड बहुत सारे काम हैं जो kamal nath जी ने एज अ सांसद रहते हुए या एज अ यहाँ के नेता रहते हुए यहाँ chhindwara में लाया है और chhindwara के लोगों का इसका लाभ मिला है।
मैंने कुछ दिनों पहले खबर पढ़ा था कि kamal nath कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी ने जो कौशल विकास योजना और ये सारी योजनाएं कौशल से संबंधित जो लाई हैं वो तो बहुत बात की है।
हम्म हम्म।
मैंने chhindwara में पहली कौशल विकास के केंद्र खुलवा दिए थे, है ना, जो आप मुझे बता रहे हैं अभी।
जी। हम्म हम्म।
लेकिन कौशल विकास का मकसद क्या है? रोजगार पैदा करना। क्या इन कौशल विकास में ट्रेनिंग के बाद, प्रशिक्षण के बाद लोग रोजगार पा रहे हैं?
रोजगार पैदा करना। जी हाँ, बिल्कुल रोज़गार पा भी रहे हैं और साथ ही साथ एक डिसएडवांटेजेस मेरे अपने शहर की ये बताना चाहूँगा, हमारे शहर में इंडस्ट्रीज़ बहुत कम हैं, जो और भी बहुत होनी चाहिए, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं हमारे यहाँ के युवाओं को कौशल प्रशिक्षण लेने के बाद भी आज हमें बाहर के शहरों में जाना पड़ रहा है नौकरी करने के लिए, जॉब के लिए, जिसकी कहीं ना कहीं हमें कमी महसूस होती है। साथ ही साथ बहुत ही प्रयासों के बाद हमारे यहाँ शहर में एक मेडिकल कॉलेज खोला गया जो और मेडिकल बेड हॉस्पिटल, बड़ा हॉस्पिटल खोला गया, जिसमें हम हमें नागपुर जाने की ज़रूरत नहीं थी।
मेडिकल कॉलेज के साथ बड़ा हॉस्पिटल।
बड़ा हॉस्पिटल खोला गया जिसमें हमें नागपुर जाने की ज़रूरत नहीं थी। बट कहीं ना कहीं हमारे chhindwara के साथ ये भेदभाव किया जाता है, देखा जाता है कि हमारे इतने भी बड़े प्रोजेक्ट्स लॉन्च होते हैं तो वहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट की तरह उसको डिस्कार्ड कर दिया जाता है, उसको काट दिया जाता है। जैसे हमारा एक माचागोड़ा का प्रोजेक्ट आया था, माचागोड़ा डैम प्रोजेक्ट हर घर जल जीवन मिशन के अंतर्गत था, उसमें भी क्या नाम है, हमारा जो प्रोजेक्ट उस समय आया था नौ सौ चौंतीस करोड़ का प्रोजेक्ट था। जब वापस kamal nath जी की सरकार गिरी तो वो प्रोजेक्ट हमारा छः आठ सौ चौंसठ करोड़ का प्रोजेक्ट हो गया। तो उस वजह से हमारे साथ ये भेदभाव इसलिए किया जाता है कि यहाँ पे हमारी गवर्नमेंट के congress की रहती है। हो सकता है, हो सकता क्या है कि उस समय सरकार भाजपा की थी, लेकिन यहाँ लाने वाले जो प्रतिनिधि जिन्होंने प्रतिनिधित्व किया है वो हमारे kamal nath जी रहे।
क्या लगता है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है तो इस वजह से विकास कार्य रुके हैं, जैसा भाई साहब कह रहे हैं?
अ, थोड़ा डिले तो आया है, लेकिन ये नहीं कह सकते कि कम्प्लीटली रुक गया है, क्योंकि हम जहाँ तक देख सकते हैं कि पिछले दस साल से अ, क- शिवराज सिंह के चौहान अ, शिवराज सिंह चौहान की सरकार है, उस हिसाब से डेवलपमेंट तो है। अगर हम बड़े शहरों से तुलना तो नहीं कर सकते क्योंकि ऑलरेडी chhindwara बहुत छोटा शहर है, फिर भी सिवनी हो गया, बालाघाट हो गया, बैतूल हो गया, ये सारे शहरों से हमारा chhindwara काफ़ी ज़्यादा विकसित है, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा ही डेवलप हुआ है। तो हम कहीं से डिनाई नहीं कर सकते कि डेवलपमेंट रुका है या धीरे हुआ। धीरे हुआ है बोल सकते हैं, रुका है नहीं बोल सकते।
डेवलपमेंट का श्रेय किसको जाएगा? kamal nath, congress पार्टी कहती है kamal nath को जाएगा, भारतीय जनता पार्टी कहती है शिवराज को जाएगा। आप जनता को क्या लगता है?
देखिए, ग्राउंड लेवल पे वर्क करना तो जो यहाँ की लोकल पार्टी है उन्हीं के हाथ में रहता है।
लोकल पार्टी मतलब?
जैसे आप यहाँ जानते हैं कि congress ही बहुत टाइम से है, तो ग्राउंड लेवल पे तो वही वर्क करता है, लेकिन ओवरऑल वर्क तो आप जानते हैं सब मिलजुल के ही करते हैं। तो ऐसे किसी को श्रेय देना मैं नहीं चाहूँगा किसी को।
असल में समझ में कौन आ रहा है कि जो जिसके अंदर है दम कि हाँ ये हमारा सांसद बनेगा अगला?
देखिए, अगर अ, chhindwara में तो अमन पसंद जैसे लोग, आ, मुझे मेरे साथ के कलीग लोगों ने बोला कि अमन पसंद है, लेकिन मैं जब बाहर देखता हूँ तो मुझे ऐसा नहीं प्रतीत होता है कि बीजेपी द्वारा काम सही किया जा रहा है।
हाँ,
कहीं ना कहीं धर्म को लेकर राजनीति है, राजनीति को धर्म में जोड़ा जा रहा है। मैं चाहता हूँ उसको थोड़ा अलग रख के देखा जाए तो हमारा देश विकसित भी होगा और प्रेम पसंद होगा। जो chhindwara में एक छोटे से शहर में जो बात हम कर रहे हैं प्रेम पसंद पसंद की, वो पूरे देश में क्यों ना करें। आप लद्दाख की बात ले लें, सिक्स शेड्यूल, मणिपुर की बात ले लें, ये सारी जगह पे आप इतना ज़्यादा खून हो रहा है, खून खराबा, मारा पीटी चल रही है, किसी तरह से कोई विकसित का विकसित बात तो फॉरेस्ट का भी बिल्कुल।
हमारे फॉरेस्ट, हमारे पूरे विभाग जा रहे हैं, चाइना कब्जा।
आप क्या सोचते हैं भाई इस बारे में कि ये जो है कि कुछ कह रहे हैं कि congress पार्टी कर रही है, है ना, सांसद कर रहे हैं, विधायक कर रहे हैं, पैंतालीस साल से यहाँ पर kamal nath है या उनके परिवार से कोई है, है ना। उसके बाद अब जो है ये चुनाव है, कड़ी टक्कर वाला मुकाबला है। अट्ठाईस सीट जो है भारतीय जनता पार्टी के पास थी पिछले चुनाव में, एक सीट बस छूट गई थी जो congress के पास थी, chhindwara सीट, ये वो सीट है इस बार। लेकिन भारतीय जनता पार्टी पूरी ताल ठोक के, पूरा दावा ठोक के कह रही है कि हम chhindwara में जीतेंगे। क्या स्थिति लग रही है?
देखिए, इस बार की जो स्थिति है वो वाकई में टक्कर वाली समझ में आ रही है, क्योंकि जैसे ही आज राष्ट्रीय अध्यक्ष जो थे बीजेपी के वो भी शहर में थे, कैलाश विजयवर्गीय हो या जितने नामचीन बड़े सियासतदान हैं बीजेपी के, वो यहाँ बने हुए हैं लगातार, और वो चाह रहे हैं कि इस बार यहाँ का भी किला फतह करे जाए, तो वो उनकी उनके तरफ से कोशिश बिल्कुल जारी है।
कोशिश की जा रही है, लेकिन जीतने की संभावना क्या लग रही है?
आ, इस बार कहना नामुमकिन सा लग रहा है कि क्या होगा, क्योंकि आ, जिस तरह से।
आप विकास मॉडल से एग्री करते हैं?
जी नहीं, मैं पूर्णतः एग्री नहीं करता विकास मॉडल से।
कांग्रेस का जो विकास मॉडल है, kamal nath का जो विकास मॉडल है जिसकी चर्चा की जाती है,
नहीं, मैं बीजेपी की बात मैं बीजेपी की बात कर रहा था। कांग्रेस का जो विकास मॉडल है, चूंकि chhindwara में जो भी कुछ आजकल इंफ्रास्ट्रक्चर हो, एजुकेशन हो, रोडवेज हो, आइदर इंडस्ट्री, जो कुछ भी है वो kamal nath जी के ही तहत यहाँ तक पहुँचा है। भलाई उसकी रफ्तार धीरे रही है, लेकिन जो कुछ है वो उन्हीं की वजह से इस शहर का नाम है। और अगर दूसरे एक बात कहूँ इस पहलू में कि हाँ, पिछले पाँच साल से हम देख रहे हैं कि कोई ऐसा बड़ा प्रोजेक्ट हमारे शहर को kamal nath जी ने नहीं दिया, तो वो भी एक ड्रॉबैक है इसके साथ। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं काम करेंगी। देखिए, जैसे कि मैं कल कै, कैलाश विजयवर्गीय जी के प्रोग्राम में गया था और उनका सुन रहा था, तो उनके ये लफ्ज़ थे कि
कैलाश विजयवर्गीय या जे पी नड्डा,
कैलाश विजयवर्गीय जी जो कि कैबिनेट मिनिस्टर स्टेट के, उन्होंने कहा कि पिछले पाँच और दस साल से यहाँ पे बीजेपी के कोई विधायक या सांसद ना होने के वजह से कहीं ना कहीं रफ्तार रुक गई है। तो आप देखिए वो कितनी गलत बात ये कह रहे हैं, और बात वो सही भी कह रहे हैं, लेकिन जिस बात की वो बड़ा दावा ठोक के बात करते हैं कि सबका साथ सबका विकास, और जब वो मन से ही ये बात करते हैं कि सिर्फ यहाँ पे सांसद कांग्रेस का होने के लिए, विधायक कांग्रेस का होने की वजह से यहाँ का विकास रुका है, तो ये चीज़ तो वही एक्सेप्ट कर रहे हैं। और मैं यहाँ सही समझूंगा जब kamal nath जी मन से इस बात को कहते हैं कि हमारे साथ सौतेला व्यवहार हुआ, तो ये पुष्टि तो वही कल उनके बयानों में हो गई।
इवन हमारे मुख्यमंत्री मोहन यादव जी ने भी इस बात को, अभी एक वीडियो वायरल हुई थी, क्लियरली कहा था कि अगर हमें वहाँ की सीट से आप जिताते हैं तो हम आपका विकास करेंगे। और कई दफ़ा ऐसी चीज़ें हुई है chhindwara में, जैसे kamal nath जी और कांग्रेस सरकार रही है, इस वजह से chhindwara के साथ सौतेला व्यवहार किया गया है काफ़ी चीज़ों में। उसके साथ ही साथ हम एक मेन मुद्दे पे अगर देखा जाए, देखिए राजनीति अपनी जगह है, लेकिन आज के समय में सबसे बड़ी चीज़ जो है, जो सरकार की तरफ से हमारे युवाओं के लिए, हमारे घरों के लिए होना चाहिए, सबसे एक रोटी कपड़ा मकान तो नेसेसरी चीज़ है, लेकिन साथ में एक एजुकेशन पॉलिसी भी जो है वो मजबूत होनी चाहिए। आज आप देखें पिछले कई वर्षों से, लगभग चार वर्षों से एम पी पी एस सी जैसे एग्ज़ाम के रिजल्ट आ रहे हैं, नहीं आ रहे हैं, रुक जा रहे हैं, उसके बाद उनकी भर्ती नहीं हो पा रही है। ऐसे कई बच्चे जो काफ़ी काफ़ी ऊर्जावान हैं, काफ़ी नॉलेजेबल हैं, काफ़ी टैलेंट रखते हैं, लेकिन वो एग्ज़ाम पे एग्ज़ाम दिए जा रहे हैं।
रोजगार की समस्या है,
रोज़गार की समस्या सबसे बड़ी चीज़ रोज़गार की समस्या है।
ये समस्या है, रोजगार की समस्या सबसे बड़ी है।
बिल्कुल रोज़गार।
और पढ़ाई की, अब जैसे आप कह रहे हैं इंडस्ट्रीज़ नहीं है, तो kamal nath कहते हैं कि मैंने तो इंडस्ट्रीज़ लाई है यहाँ पर, है ना, सोयाबीन प्लांट था, उसके अलावा रेमंड है, कू ऐप, इन सब नामों का जिक्र करते हैं वो कि ये सारी इंडस्ट्रीज़ मैंने लाई, और भी कुछ कुछ नामों को और जोड़ लीजिए उसमें जो भी वो बताते हैं। तो इन इंडस्ट्रीज़ के आने के बावजूद कमी है।
बिल्कुल कमी है। अगर आप chhindwara की
ये इंडस्ट्रीज सही में आई है या सिर्फ दावे हैं?
काफ़ी इंडस्ट्रीज़ आई है इसमें साई एक कू इंडस्ट्री भी आई थी, बट वो अनफॉर्चुनेटली शायद बंद हो गई है, मुझे जहाँ तक अपडेट है उसके बारे में। और बाकी जितनी भी इंडस्ट्रीज़ अगर आप chhindwara की पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग देखें तो कहीं ना कहीं ये लगता है कि यहाँ पे chhindwara में भी और भी बहुत इंडस्ट्रीज़ की ज़रूरत है। यहाँ के युवाओं को स्टडी के लिए बाहर कर जाना पड़ता है। जैसे कि आप स्ट्रीम देखेंगे, इंजीनियरिंग की स्ट्रीम के यहाँ कॉलेजेस नहीं है। अगर हमें इंजीनियरिंग
kamal nath तो कहते हैं मैंने एनी कॉलेज खुलवाया है।
प्राइवेट कॉलेज है वो, गवर्नमेंट की अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए chhindwara में इंजीनियरिंग के लिए, सरकारी कॉलेज होना चाहिए।
हाँ, सरकारी कॉलेज खोलना चाहिए इंजीनियरिंग के लिए। आप आप मानते हैं भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने काम किया है?
करिए काम।
की है काम। मुझे बताइए, ये भाई हमारे कह रहे थे, ये भाई कह रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने कामों को रुकवाने का भी काम किया है, है ना? और सांसद सांस हाँ हाँ मैं यही यही कह रहे थे।
अब जब उनका विधायक नहीं, सांसद नहीं, तो क्या करेंगे? महापौर नहीं, जब उनका विधायक नहीं, महापौर नहीं, सांसद नहीं, तो क्या करेंगे बताओ?
हाँ, हम्म, क्या नाम है हजरत आपका?
आतिफ राणा,
अच्छा, हाँ बताइए।
जब विधायक नहीं है, महापौर नहीं है, क्या करेंगे?
हम्म हम्म हम्म
लेकिन आप योजना के लाभ सबको मिले, लाडली लक्ष्मी योजना बोलो, आवास योजना बोलो, संबल योजना बोलो, सभी योजनाओं का लाभ दी भारतीय जनता पार्टी ने।
हम्म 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 तो फिर ये जो है बोला जाता है कि भाई भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब से आई है तो chhindwara का विकास रुक गया है, वो सच नहीं है?
कहाँ कहाँ से रोका बताओ? तिरालीस साल में kamal nath जी ने कौन सा विकास कर लिए?
हम्म
विकास हुआ संजय श्रीवास्तव का, मिगलानी का विकास उन्हीं के आदमी का हुआ,
हम्म संजय श्रीवास्तव और मिगलानी ओ एस डी हैं, kamal nath के पी ए सचिव वगैरह हैं, तो उनकी टीम में आते हैं, स्टाफ में आते हैं, तो इसलिए उनका नाम ले रहे हैं। हाँ बताइए।
उन्हीं लोग का विकास हुआ है।
अच्छा, जनता का विकास नहीं हुआ,
जनता का कहाँ से विकास हुआ बताओ? रोजगार क्या दिए उन्होंने तिरालीस सालों में?
उन्होंने नहीं दिया,
क्या दिए? एक फैक्ट्री खुलवाए तो मसाला फैक्ट्री वही बंद करवा दिए,
एक ही फैक्ट्री खुली।
बस वही बंद हो गई।
वो कहते हैं बहुत सारे उद्योग खुलवाए मैंने।
कहाँ खुलवाए बताओ तो? बाईस उद्योग हैं उनके खुद के पर्सनल।
आप बताइए। हम्म
chhindwara में क्या दिए उनने?
अच्छा, सरकार की जो बात हो रही है कि सरकार भारतीय जनता पार्टी के यहाँ सांसद विधायक नहीं है भारतीय जनता पार्टी के, इसलिए विकास रुका है।
कुछ भी नहीं। महापौर भी अभी आए कांग्रेस के,
कांग्रेस के महापौर, हाँ विक्रम आके अब कांग्रेस से, हाँ डर के मारे किए।
अभी आए, अभी भाजपा ज्वाइन करे उनने, तो डर के मारे
क्या क्या दिक्कत हो गई थी?
काम नहीं हो पा रहा उनका।
उनका काम नहीं हो पा रहा, क्या क्या दिक्कतें आ रही थी, कौन से काम रुके हुए थे?
अब निगम में बताओ, निगम में ऊपर गवर्नमेंट भाजपा की पेमेंट ही नहीं आ पा रही थी, कर्मचारी वैसे परेशान थे।
मतलब हाँ,
अब आ गए भाजपा में, अब सब काम होंगे।
अच्छा, मतलब भाजपा की सरकार ने, आप आप जो कहना चाह रहे हैं उसका अर्थ जो है, भाई कह रहे हैं कि निगम का काम रुका हुआ था, पेमेंट नहीं आ रही थी।
भाई मेरी ही बात को जस्टिफाई कर रहे हैं अपनी बातों से, और वो सही बात है कि जो सबका साथ सबका विकास कहते हैं, लेकिन और जो kamal nath जी सौतेले व्यवहार वाली बात करते हैं, अब बताइए ना, सिर्फ यहाँ पे कांग्रेस का वो होने के वजह से यहाँ के लोग किसी ना किसी तरह से सफ़र कर रहे हैं।
हाँ हम्म
कांग्रेस की यहाँ पे हुकूमत जो है लोकतांत्रिक होने के बाद सफ़र कर रहे हैं, तो ये ऊपर से ही कुछ ना कुछ गलत हो रहा है। सौतेले
क्या क्या बोला, क्या बोलेंगे आप
जी बिल्कुल, मैं इस बारे में सहमत हूँ।
इनकी बात से? इनकी बात से क्यों?
इन नहीं, इनकी बातों में मैं सहमत पूरी इसलिए नहीं हूँ कि भाई ने कहा कि बिल्कुल महापौर ने ज्वाइन तो कर लिया है, लेकिन जहाँ तक कि मेरे को ये चीज़ नॉलेज है, जैसे ही महापौर बने थे हमारे, उसके बाद नगर निगम के ऊपर कम से नगर निगम के ऊपर कम से कम दस से ग्यारह करोड़ का कर्जा था।
हम्म हम्म थोड़ा इधर आ जाइए। हाँ, हम्म
जिस समय महापौर बने थे, जो पुराने महापौर ने जो चीज़ें छोड़ के गई थी या कमिश्नर लोगों ने छोड़ के गया था, तो महापौर जी ने kamal nath जी से बात करके दो दशमलव जीरो आठ करोड़ का पेमेंट नगर निगम में करवाया था, जो सिर्फ कर्मचारियों के थे।
कह रहा दो दशमलव मतलब लगभग दो करोड़ का।
जी, दो दशमलव जीरो आठ करोड़ का, दो करोड़ का लगभग मान लिए।
हाँ,
इस चीज़ की न्यूज़ भी क्या नाम है काफ़ी छपी थी पेपर वगैरह में और काफ़ी अपडेट्स वगैरह kamal nath जी के थ्रू ही करवाया था उन्होंने आ, अपना दो दो करोड़ का लगभग पेमेंट।
कहाँ से कहाँ से करवाया था kamal nath ने?
तो जैसे ही वो चर्चित महापौर बन गए थे विक्रम महाके की आते से ही एक बड़ा उनका मुद्दा था। लेकिन अब देखिए, भाजपा की ये राजनीति है, कोई आज से नहीं देखी जाती है खरीद फरोख्त की, और जिस वजह से आज हमारा लोकतंत्र सबसे ज़्यादा परेशानी में है। और जिस देश में अगर लोकतंत्र नहीं रहेगा तो मुझे लगता है कि वहाँ एक तानाशाही की सरकार सरकार आ जाएगी और राजतंत्र आ जाएगा।
खरीद खरीद फरोख्त हुई है, ये ये कह रहे हैं कि महापौर जो आए हैं भाजपा में खरीद फरोख्त की वजह से आए हैं।
क्या के लिए कैसे खरीदेंगे उनको, क्या काम के वो,
क्या काम के नहीं है?
काम के क्या है बताओ ना, क्या काम के वो, क्यों खरीदेंगे उनको? ये तो कांग्रेस बोल रही है।
हम्म
अभी दीपक पटेल के ऊपर भी इल्ज़ाम लगा दिए थे उनने कि दीपक सक्सेना को कब भाजपा ने खरीद ली।
क्या बोले थे? हम्म
कोई पार्टी क्यों खरीदेगी किसी को, जब
हम्म
अच्छा, इस मुद्दे पे मैं कहना चाहूँगा
गौर जब चार सौ पार उन्हीं के हैं।
पास आ जाओ, पास आ जाओ, यहीं पे बता दो।
कि भाई ने कहा कि खरीद फरोख्त नहीं हुई है, kamal nath जी की सरकार किस वजह से गिरी थी?
हाँ,
मैं इतना भाई सवाल पूछना चाहूँगा सिर्फ, kamal nath जी की सरकार बिल्कुल नहीं, सरकार के
दिग्विजय सिंह जी की वजह से, दिग्विजय सिंह जी और kamal nath जी यदि अपने बेटों को नहीं देखते, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी को दे देते
हम्म हम्म
क्या दे देते, क्या दे देते?
और मांझी तो रहते वो केंद्र में अपनी उनको राज्यसभा सांसद बना देते तो गवर्नमेंट बनती उनकी।
उनकी डिमांड तो प्रदेश अध्यक्ष की थी, मुझे पता चला उनकी डिमांड तो प्रदेश अध्यक्ष की थी, आप राज्यसभा में बोल रहे हैं।
प्रदेश अध्यक्ष ये सब बोलने की बात है। कांग्रेस क्या करती है, सिर्फ गुमराह करती है वैसे मुसलमानों को,
हम्म
लेकिन उस समय
आ, आप कह रहे हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया को अगर राज्यसभा सदस्य बना देती कांग्रेस तो वो भाजपा में नहीं जाते, वो भाजपा में नहीं जाते।
तो गवर्नमेंट आज कांग्रेस की रहती। हाँ, नहीं जाते वो।
मैं सहमत नहीं हूँ इस बात से, क्योंकि अगर आज का सिंधिया भी अगर गए थे अगर भाजपा में, तो कहीं ना कहीं कई लोगों को खबर मिली, कहीं स्रोतों से पता चला कि पचास पचास करोड़ का एक विधायक बिका है। तो अगर वो विधायक की राजनीति खरीद फरोख्त कर कौन रहा है? भाजपा ही कर रही है ना। आज आप सबसे बड़ी चीज़ देखिए, दिल्ली का आप एक केस ले लीजिए। अगर आज मानिए शराब घोटाला हो रहा है और ई डी अगर केजरीवाल के ऊपर केस कर रही है, तो इतना बड़ा इलेक्ट्रल बॉन्ड का घोटाला हुआ है अभी, ये पूरा जस्टिस चंद्रचूड़ ने उस चीज़ को करा है, रंग रंगे हाथ बाहर निकाला है, तो आज वो ई डी भाजपा सरकार के ऊपर केस क्यों नहीं बना रही है, आज कार्रवाई क्यों नहीं कर रही है?
देखिए, इलेक्ट्रो इलेक्टोरल बॉन्ड तो खैर पूरे कानून के तहत आया था, उसका एक्ट पास किया गया था और वो कानूनी रूप से आया था।
जी हम्म हम्म
जानकारी छुपी हुई थी वो बात अलग है, उसको तो खैर सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश के जरिए, हाँ आदेश के जरिए खुलवा दिया जो भी जानकारी छुपी हुई थी।
अधीन में।
आ, कहाँ गए वो भाई हमारे?
वो चले गए थोड़ा सा वापिस और अपने साथ किसी को ला रहे हैं। लेकिन ये दोनों पर्सपेक्टिव में अगर मैं एक बात कहूँ, जैसे कि chhindwara के राजनीतिक पर, पर, परिदृश्य जो अभी चल भी रहे हैं कि कोई कहीं जा रहा कोई कहीं जा रहा, तो सच मानूं तो सच कहूँ तो अपनी अपनी जो पार्टियां हैं उसके कार्यकर्ताओं को भी नहीं पता कि उनके आकाओं आका क्या चाहते हैं और वो किस आइडियोलॉजी, इस किस माइंडसेट के साथ काम कर रहे हैं कि कब कौन कहाँ चले जाए और कौन किसके साथ काम कर रहा है। सब अपनी गद्दियां बचाने के लिए लगे हुए हैं। सच कहूँ तो आज ये, ये अंदरूनी बात क्या होती है, कौन किस तरह से किसको खरीद रहा, कौन बेच रहा, किसका क्या बात फंसी हुई है जो निकालना चाह रहे हैं, तो कार्यकर्ताओं को भी नहीं पता, वो तो अपने आकाओं के लिए काम कर रहे हैं और उनको जस्टिफाई कर रहे हैं। बस यही।
बस यही चीज़ है। तो आप बताइए, आप हम बात कर रहे थे, अब आप तो चले गए,
नहीं, वो थोड़ा काम से चल गया, तो बताइए।
काम से चले गए थे आप, कहाँ छोड़कर गए थे अपनी बात?
राज्यसभा सांसद को लेकर बात अपनी यहाँ छूटी थी जी।
हाँ बात पूरी कीजिए अपनी।
यदि वही बताया अपन ने kamal nath जी और
तो एक बात बताइए, सरकार गिर गई kamal nath, है ना, उनकी सरकार गिर गई, उनके पास सीटें कम हो गई, विधायक छोड़कर चले गए, ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ भाजपा में चले गए, है ना।
जी,
तो इसमें क्या इसकी वजह से जिले का विकास जो है वो रुका?
विकास तो रुकेगा क्योंकि अब गवर्नमेंट चल गई कांग्रेस की तो विकास रुक गया।
मतलब अगर kamal nath गवर्नमेंट में रहते तो chhindwara का विकास होता, ये मान रहे हैं आप?
विकास तो उन्होंने पहले भी किए हैं, लेकिन अपने घर का ही विकास किए हैं।
हाँ
संजय श्रीवास्तव का कमीशन खोर,
देखिए, अभी आप कह रहे थे कि अगर kamal nath की गवर्नमेंट होती, मुख्यमंत्री वो रहते तो विकास होता chhindwara का।
तो वही तो बताया मैंने आपको कि संजय श्रीवास्तव, तो बस दो ही लोग का तो विकास हुआ, संजय श्रीवास्तव का और मंगलानी का।
अच्छा,
साइन कराने जाओ तो पहले बोलते हैं बीस परसेंट वहाँ तोड़ दें, हम नहीं गए, कांग्रेस के कार्यकर्ता बोलते हैं ये सब,
आप गए आप गए साइन करवाने? हाँ अच्छा, कांग्रेस कार्यकर्ता खुद बोलते हैं, क्या बोलते हैं?
खुद बोलते हैं कि वहाँ जाओ तो रिश्वतखोरी चलती है।
हम्म मिलने के लिए रिश्वत ली जाती है।
किससे नंबर नंबर कहाँ से लाएंगे मिलने के लिए?
हम्म तो वो लोग रिश्वत लेते हैं।
पहले नहीं, बिल पास कराने की रिश्वत,
कैसा बिल? वो सरकार का जो, हाँ
चेक चेक दे रहे हैं तो उसको उसमें भी रिश्वत, हर चीज़ में रिश्वत लगती है वहाँ।
हम्म आप तो गए नहीं, आपको किसने बताया?
किसने कहा? कार्यकर्ता बताते हैं उनके।
कार्यकर्ता बताते हैं। अच्छा,
आज निगम के जितने भी कर्मचारी हैं उनसे पूछ लो आप, उनकी तनख्वाह रुक जाती है तो वहाँ भी घास फूस चलती है।
तनख्वाह रुक जाती है तो रिश्वत देकर उसको छुड़वा लिया जाता है।
तनख्वाह बस तनख्वाह चाहिए तो उसमें से भी थोड़ा परसेंटेज दे दो, एक परसेंट दो परसेंट लगती चाहिए।
हाँ, अभी आ गई निगम वालों की तनख्वाह?
अभी का नहीं मालूम अपन को, निगम के कर्मचारी थोड़ी नहीं जो अपन को मालूम होगा
अभी तो आप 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 नहीं आप न, तो फिर वैसे मिलने तो आप kamal nath से भी नहीं गए, लेकिन आप रिश्वत की बात कर रहे हैं।
भाई, उनके कार्यकर्ता बताते हैं यार।
अच्छा, यहाँ के कार्यकर्ता नहीं बताते। अभी तो अभी तो अभी तो आपने बताया कि सरकार जो मतलब सैलरी जो है उन लोगों की तनख्वाह जो है निगम कर्मियों की रुक जाती है, रिश्वत देते हैं तो आ जाती है, है ना? ये बात आपको पता है। अभी तनख्वाह आई कि नहीं ये नहीं पता आपको, क्योंकि आपके पहचान वाले नहीं। तो वो बात किसने बताई थी कि तनख्वाह रिश्वत देने पे आती है?
ये नगर पालिका के कर्मचारी बताते हैं।
अच्छा, अभी तनख्वाह आई कि नहीं उन्होंने नहीं बताई।
उन्होंने ये भी बताया कि भैया भाई तनख्वाह रुक जाती है, हम क्या करें, गवर्नमेंट हमारा विधायक नहीं है भाजपा का।
हाँ हाँ
अभी लोग बंटी भैया के पास गए, चंद्रभान जी के पास गए, जमाने के पास गए तनख्वाह के लिए।
हम्म हम्म
किसके पास जाएंगे वो बेचारे, उन लोग के पीछे भी बाल बच्चे हैं।
हम्म सरकार रोक रही है तनख्वाह,
सरकार जब उनका विधायक नहीं तो क्यों देगी,
पर
मतलब सरकार का ये कहना कि हमारा विधायक लाओ
क्यों देगी,
तो हम देंगे,
तब देगी, ये आप बोल रहे हैं।
क्यों देंगे, अरे क्यों देंगे बताओ ना, आप ही बता दो।
अदरवाइज हम नहीं देंगे। यही भेदभाव के लिए तो बात कर रहे हैं हम। जिस तरीके से भाई ने बताया कि नगर निगम में बहुत समय से लोगों को तनख्वाह नहीं मिली, तो आपको भी ये बेहतर तरीके से पता होगा कि नगर निगम का जितना भी पेमेंट है या जितना भी शेड्यूल है, जो भी बजट है, वो स्टेट गवर्नमेंट पास करती है और स्टेट गवर्नमेंट देती है।
हम्म हम्म हम्म
जब स्टेट गवर्नमेंट पैसा ही नहीं देगी तो यहाँ का सांसद या यहाँ का विधायक क्या कर पाएगा? उसके पास तो कोई ऑप्शन नहीं है कुछ कर पाने के।
हम्म
साथ ही साथ मेन मुद्दे ये हैं कि शहर हो या प्रदेश हो या किसी भी जगह हो, मेन मुद्दे हमारे होने चाहिए शिक्षा, दूसरी चीज़ होना चाहिए सुरक्षा।
हाँ हाँ
सुरक्षा जिसमें देखा जाए तो लड़कियों की सुरक्षा पे बात कर ले हम, या युवाओं की सुरक्षा पे बात कर ले, तीसरी चीज़ रोजगार पे बात होनी चाहिए, और चौथी महंगाई।
हाँ हाँ
अगर जो सरकार इन चारों चीज़ों को फुलफिल करती है वो सरकार लोकतंत्र को बचाने में सा, साथ ही देती है और राजतंत्र को हटाने में। अब जैसे कि हर तरफ नारा लग रहा है चार सौ पार चार सौ पार, तो क्या अगर चार सौ पार सीट नहीं आई तो क्या मोदी जी गवर्नमेंट नहीं बनाएंगे? मेरा सीधा बहुमत के बाद बनेगी।
गवर्नमेंट तो बहुमत के बाद बनेगी ही। हम्म
लेकिन अगर चार सौ के पार अगर सीटें आ जाती है तो क्या हमारा लोकतंत्र बचेगा? जब विपक्ष ही नहीं रहेगा तो हमारा लोकतंत्र कैसे रहेगा? जबकि एक अच्छे लोकतंत्र को चलाने के लिए हमें एक अच्छे विपक्ष की जरूरत होती है, एक नए अच्छे मात्रा में, अधिकतम मात्रा में क्या नाम विपक्ष की जरूरत होती है। लेकिन आज इस तरीके से देख रहे हैं आप, जिस तरीके से तानाशाही से पूरे विपक्ष को खत्म किया जा रहा है एक लाइन से, जो उनके विपक्ष में बोल रहा है उन्हें घरों पे बुलडोजर चल जा रहे हैं, जो उनके विपक्ष में बोल रहा है उनके ऊपर ई डी केस हो जा रहे हैं, उनके ऊपर इनकम टैक्स के छापे पड़ जा रहे हैं। ताकि ये क्या है, ये एक तानाशाही की तरफ हमारा देश बढ़ता जा रहा है। लेकिन हमारा देश लोकतंत्र है जो हमारा जनता के लिए, जनता के द्वारा जो हमारा संविधान लिखा गया है उसके लिए महत्वपूर्ण रखता है। तो मेरा मानना ये है कि जनता के लिए काम किया जाए। आज हमारे मोदी जी ने हज़ारों से ज़्यादा करोड़ रुपए अपना प्रचारों में डाल दिया है, प्रचार करने में उनका रिपोर्ट आती है। आज आप सुबह का न्यूज़पेपर मत उठाइए कि बड़ा पेज में पूरी फोटो लगी हुई होती है। तो एक मानसिकता पूरा मतलब एक कवरेज करने के लिए लगा हुआ है। तो कहीं ना कहीं इसमें बदलाव की ज़रूरत है और सरकार जो भी हो अहम मुद्दे को फोकस करने की ज़रूरत है।
chhindwara chhindwara में किसकी तरफ है?
Chhindwara में रुख अभी nakul nath जी की तरफ है, वो सांसद का चुनाव जीतेंगे जीतेंगे।
जीतेंगे हाँ भाई, कहाँ है हमारे आतिफ भाई? कौन जीतेंगे?
nakul nath जीतेंगे वैसे तो।
nakul nath जीतेंगे।
यहाँ यहाँ पे क्या है सबसे बड़ी चीज़, अभी ये भाजपा इतने सालों से रही एमपी के अंदर, तो जिस स्कूल में हम पढ़े एजुकेशन बोलते, तो इस स्कूल है कहाँ वो? मथुरा प्रसाद, लाल बहादुर शास्त्री, कहाँ है वो स्कूल? जहाँ पे कहाँ है?
कहाँ है?
तो ये सरकार ने, बीजेपी सरकार ने पूरे सरकारी स्कूल ख़त्म कर दी। कहाँ है एक स्कूल? आज कोई पढ़ा लिखा व्यक्ति को अपन बोले कि भैया तू टीचर बनेगा क्या, वो कहता भैया जब स्कूल ही नहीं तो वो टीचर कहाँ से बनेगा? स्कूल ही नहीं है तो हाँ, स्कूल की है महंगाई, महंगाई देख लो ना आप।
स्कूलों की समस्या है।
पहले साढ़े चार सौ रुपये सिलेंडर था तो बीजेपी वाले सिलेंडर लेके घूमते थे, अब देखो साढ़े आठ सौ रुपये फिर भी महंगाई है, ग्यारह सौ रुपये, और वो भी कुछ दिनों के लिए, वो तो पंद्रह सौ जाएगा सिलेंडर।
पंद्रह सौ जाएगा।
हाँ।
आप भविष्यवाणी कर रहे हैं?
पेट्रोल पैंसठ से
अच्छा सुनो तो, जब बीजेपी नहीं आई थी मोदी जी, पैंतीस रुपये लीटर पेट्रोल, पैंतीस रुपये, अब एक सौ बीस रुपये लीटर पेट्रोल।
हाँ हाँ हाँ,
इंसान पेट्रोल डलवाएगा कि सरकार ये चलाएगा? विकास है कहाँ? कोई विकास नहीं।
पेट्रोल महंगा है।
महंगा है नहीं, आपको सस्ता लग रहा है क्या? आप बता दो, बताए ना आप, कहाँ का विकास?
और chhindwara का
chhindwara में जो भी विकास हुआ है वो kamal nath जी के वजह से हुआ। अभी वो तीन महीने के लिए, बस तीन साल के लिए मुख्यमंत्री बने थे।
तीन साल के लिए नहीं बने, पंद्रह महीने के लिए बने।
हाँ, पंद्रह महीने, पंद्रह महीने में उन्होंने वो काम करे जो किसी ने नहीं किए। आईफा अवार्ड विदेशों में होता था, नहीं नहीं सुनो तो मैं बता रहा ना, विदेशों में होता था आईफा अवार्ड, विदेशों में होता था।
वो हो नहीं पाया ना आईफा अवार्ड।
kamal nath जी ने उसे इंदौर में करवा रहे थे, बगैर क्या हुआ कि कोरोना ला दिए सरकार,
कोर, कोरोना ला दिया मतलब?
कोरोना ही आ गया था ना, मतलब आ गया था ना कोरोना, कोरोना आया था ना, कोरोना आ
कहा गया कहा गया था मतलब?
आया था, उन्होंने लाया नहीं था।
गया था ना, आ गया
नहीं नहीं आया था, वो तो महामारी थी, वैश्विक महामारी थी, दूसरे देशों में भी आई थी, भारत में भी आई थी, तो लाया नहीं गया था वो तो, जो भी है नेचुरल चीज़ है।
तो सब जगह वो आ गया था। नहीं नहीं नहीं, वो कभी आता तो पहले रोका जा सकता था एमपी में, मगर एमपी में उनकी गवर्नमेंट गिराना था, इसलिए पूरे मंत्री को लेके एक तरफ हुए उन लगे, वो मंत्री को क्वारंटाइन कर दिए कि वो मंत्री से कोई नहीं मिलेगा।
हाँ हाँ
फिर उसके बाद उनकी सरकार बनी थी, ये तो सबको पता। फिर कोरोना आया था, नहीं तो नहीं तो तीन महीने पहले आया था कोरोना, चार महीने से चला रहा था चीन की कोरोना आ गया, कोरोना आ गया, किसी ने नहीं सुना।
हम्म हम्म
डब्ल्यू एच ओ बोल रहा महामारी आ रही है, कौन सा वहाँ लेगा?
हम्म
कोई नहीं। उनको अप, अपनी सिर्फ सत्ता बचाना था बस।
बेसिकली वो ये कहना चाह रहे हैं बेसिकली वो ये कहना चाह रहे हैं कि अपनी रा, राजनीति चमकाने के लिए और अपनी सरकार बनाने के लिए कोरोना आने के बावजूद उसका उसको नेगलेक्ट किया गया, उसकी पॉसिबिलिटी को नेगलेक्ट किया गया, ये बोल के कि अभी यहाँ कुछ नहीं है।
बस
आपको शायद याद होगी kamal nath जी की सरकार को गिराने जब गिरी आ, उसके पहले राष्ट्रपति अमेरिका के राष्ट्रपति ट्रम्प जो यहाँ आए हुए थे, ठीक है।
ट्रम्प अहमदाबाद
उसके पहले से ही आ, सारी दुनिया में, चा, चाइना में, यहाँ तक कि केरल वगैरह में, अपने इंडिया में केरल वगैरह में कुछ स्टूडेंट्स थे जिन्हें कोरोना के सिम्टम्स पाए गए थे। ऑलरेडी ऑलरेडी ये बता दिया गया था कि कोरोना इंडिया में आ गया है। स्टिल मार्च तक इस बात से इस बात को नेगलेक्ट किया गया कि कोरोना है, कोरोना है, और फिर उसके बाद एक प्रॉपर तरीके से एक प्लान के तहत kamal nath जी की सरकार को जो गिराया गया और उसके बाद उसके बाद ये बताया गया कि अब कोरोना आ गया है, अब हम लगाएंगे क्वारंटाइन।
विधायक
सारे विधायक जब सब जब सरकार तोड़ दी गई, नई सरकार शिवराज जी की बन गई, उसके बाद कहा गया अब कोरोना है, अब लगेगा यहाँ पे सारे देश में क्वारंटाइन।
कोरोना पहले लग गया था, ताली बजाने और ताली बजाने लग गया था।
इधर आ जाइए, यहाँ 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 आ जाइए, यहाँ आ जाइए। क्या बोल रहे हैं? यहाँ यहाँ आ जाइए ना, यहाँ से बोल दीजिए। हाँ, क्या बोल रहे हैं आप?
और जैसे ही कोरोना का बताया तो सरकार बीजेपी गवर्नमेंट की बोलती ताली बजाओ थाली बजाओ कोरोना भाग जाएगा। वो डॉक्टर लोग किस काम के, तो फिर डॉक्टर लोगों को थाली बजाना था ताली बजाना था, तभी तो कोरोना भाग जाता।
वो तो खैर एक अलग मुहिम थी, वो तो जागरूकता के लिए उन्होंने किया था।
नहीं, मो, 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 जागरूकता को, कोई आप डॉक्टर से मिलो, ट्रीटमेंट कराओ, सिंपल बात है।
देखिए
आप लोग आप लोग ये जो बात कह रहे हैं उसमें एक ये चीज़ भी तो हो सकती है कि आ, क्योंकि सरकार यही कहती थी कि तुरंत एकदम से लगा देते तो सब कुछ व्यवस्था जो थी चरमरा जाती, लोग परेशान हो जाते, इसलिए थोड़ा धैर्य के बाद कोशिश की है कि मामला वैसे ही सुलझ जाए तो बेहतर है, फिर धीरे से लगाए।
हम इस पर क्यों आपने आपने एकदम से ही लगाया था, आपने एकदम से ही लगाया था आपने नहीं मतलब सरकार के बारे में कि आपने एकदम से ही लगाया था।
मैंने नहीं लगाया भाई,
इक्कीस मार्च को रात में आपने एक दिन का लॉकडाउन घोषित किया और उसके बाद कंटिन्यू आपने।
आप क्या बोलेंगे?
दिसंबर में जिस चीज़ का पता चल रहा है और आप उसको आ, मार्च तक खींच कर लेकर आ रहे हो, ठीक है।
सेम चीज़ वही बोलेंगे आप भी।
आप इनसे पूछिए मुसलमानों क्या विकास के बारे में पूछिए मुसलमानों
क्या बात करें चाचा आप? एक मिनट एक मिनट, हमारे क्या हमारे कैमरा पर्सन आ जाए थोड़ा सा यहाँ पर, है ना? हाँ कहिए, बताइए अपनी बात,
आप इनसे पूछिए पचास साल का kamal nath का विकास पूछिए मुसलमानों को खास करके।
आप बता दीजिए।
बताइए आप, ना हमारा भवन है ना हमारा कोई पद है।
हम्म, नाम बताएं आपका पहले।
इरशादुद्दीन नाम मेरा।
जी बताएं, आप बताएं क्या क्या।
ये आप बोल रहे हो पचास साल का विकास, kamal nath जी का कोई विकास नहीं, खासकर मुसलमानों के लिए।
मैं नहीं बोल रहा हूँ।
नहीं नहीं मैं नहीं बोल रहा हूँ, हम बोल रहे हैं ना कि आप हमको सिर्फ उनने बोर्ड वोट के लिए आपने यूज़ वर्क किए ना, हमने चंदे के लिए गए तो बोले आप सच्चा हो, आप चंदा खुद कर लो सेम।
हाँ हाँ, आप बोल रहे हैं। हम्म हम्म हम्म
उसमें क्या है, ये कोरोना, आप जो चुनाव मुद्दे वो वो पूछिए इनसे, आप इनसे पूछिए, आप अभी पूछिए ना, आप कौन से कौन सी नौकरी kamal nath जी की मुसलमान को लगाए का। इलाजों के नाम पे सिर्फ मुसलमानों को भ्रम में रखा गया, हम लोग को यूज़ किए उनने, हमको कुछ नहीं दिए, ना हमारा कोई पद है ना हमारा कोई रोजगार है, और बच्चा को रोजगार वो छीन गया, सांसद उनका, विधायक उनका, निगम उनकी, आज आदमी रोड पे आ गया। आप हालात देख रहे हो, आज हालात देख रहे हो
बचा कुचा रोजगार। हाँ देखा, ये कैमरा दीप से मैं गुजारिश करूंगा, हमारे साथ कैमरा पर दीप हैं, थोड़ा वो दिखा दीजिए।
आज आप हालात देखिए, आज मुसलमान कैसा, मुसलमान रोड पे आ गया आज।
शुरुआत शुरुआत में मैंने ये इसी विजुअल के साथ शुरुआत किया था।
मुसलमानों की सिर्फ कांग्रेस, सिर्फ मुसलमानों की खड़ा कांग्रेस। और करे क्या उनने पचास साल पूछो था उनसे, एक भी मुसलमान पचास साल में बताओ कोई मुसलमान में एक भी सरकारी नौकरी kamal nath जी ने लगाए हैं क्या, बताइए आप।
सर देखिए, सरकारी नौकरी का तो एक तंत्र है, वो एक एग्जाम होता, परीक्षा हो, परीक्षाएं होती हैं।
उन्हीं का उन, उन्हीं हाँ, हमारे यहाँ पढ़े लिखे आज बड़े बड़े पढ़े लिखे आज मैं काम कर रहा है प्राइवेट अपना। ये कोरोना, ये आप चुनाव मुद्दे निकला, चुनाव की बात करिए आप, ये कोरोना ये कहाँ की बात ले आई है?
यहाँ पर आपकी दुकान हुआ करती थी।
दुकान है ना हमारी, आप रोड रोड पे आ गए, देखो ये दुकान हमारी।
अच्छा, ये ये तो कहा जा रहा है कि अतिक्रमण के तहत कार्रवाई हुई थी।
गई थी साहब करने गए, उनने बोले मैं कलेक्टर फोन कर दे रहा हूँ, कलेक्टर साहब ने उठाए, जैसे उन्होंने बोले हम पचास साल में लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं, आप भी कागज़ लो, उनका आश्वासन जान दो। चले आए हम वापस वहाँ से। और वो धमकी दिए, जिनने दुकान लगाया बोले तो उसको आप अंदर कर दिया जाएगा, उस पर बीस हज़ार का फाइन होगा, सजा हो जाएगी, डर ये का हमारे कलेक्टर साहब ने ऐसा बोले।
किस चीज़ की दुकान थी आपके यहाँ पर?
यहाँ कपड़े दुकान थी,
कपड़े की दुकान थी। अच्छा, अब कैसे करते हैं?
अब बस गाड़ी भरना जाके, अब क्या करेंगे।
गाड़ी भर रहे हैं।
हाँ, अब वही काम बचा हम लोग का, गाड़ी, मिस्त्री, ऑटो,
गाड़ी गाड़ी भरना मतलब सवारी वगैरह इकट्ठी, पैसेंजर से इकट्ठी करना यात्रियों को गाड़ी के लिए।
सवारी सवारी हाँ जी
अच्छा, तो ये सारी चीज़ें करना पड़ रहा है।
जी। और अभी अपन क्या, अपन लोग चुनाव का माहौल है, चुनाव की बात करें अपन की कोरोना, ये इसमें कोई सेंस नहीं, कोई बातें नहीं है उसकी।
तो आपको लग रहा है कि इस बार nakul nath जो हैं वो नहीं कर पा रहे हैं मुकाबला?
nakul nath जी ने पाँच साल तो किसी को दिखे भी नहीं, और जब भी ये मुसलमान लोग गए तो श्रीवास्तव साहब, श्रीवास्तव साहब, श्रीवास्तव साहब, साहब से मुलाकात ही नहीं।
हम्म हम्म श्रीवास्तव साहब पी ए हैं उनके।
और दूसरी चीज़ क्या है, और अभी जो है लोग, जनता का मन ये है कि हम chhindwara का लोकल का बच्चा चाहते हैं कि भाई हमारा खुद का, हमारी जो सुने, हमारी खुद की बात रखें, हम कुछ बात करें।
हम्म तो भाजपा के जो प्रत्याशी हैं bunty sahu, उनसे आपकी बातचीत हुई है पहले?
जी आते सुनते हैं, हमारे लिए खड़े रहते हैं, मदद में कभी भी खड़े रहे हैं, मदद की भी मांगे तो करें उनने, फ़ोन भी किए उनने,
जब ये अतिक्रमण की कार्रवाई हो रही थी तब आपने उनसे मुलाकात की थी?
उनसे किए थे, मुलाकात किए थे, तो बोले अब आप लोग तो बोले पहले वहाँ चले गए, सब पूरी टीम गई थी यहाँ से kamal nath जी का ने, उनने आश्वासन दिया हमको, जाइए आप कलेक्टर साहब से बात करिए।
क्या हुआ? हम्म हम्म
अब टूट गए सब साहब, दस एक दस मिनट तो लगा हमको मात्र बर्बाद होने में, दस मिनट में सब हमारे।
आइए इधर आइए, आप भी बताइए। हाँ, आप आपकी भी दुकान थी यहाँ पर?
नहीं साहब, मेरी दुकान नहीं थी, लेकिन मेरे अपने करीबियों की सबकी दुकान थी, अपने भाई लोग की दुकानें थी, सब तोड़ के दस मिनट के अंदर सब बर्बाद कर दिए।
हम्म निगम ने की ये कार्रवाई।
निगम नहीं की अब और कौन करेगा।
निगम में कांग्रेस, निगम में कांग्रेस थी।
निगम कांग्रेस
निगम में कांग्रेस थी, अब तो निगम के महापौर जो हैं वो भाजपा में चले गए, अब कोई उम्मीद है?
तो तोड़ के पहले ही जाते थे, तोड़ के क्यों आए हैं?
हम्म
ऐसा है ना साहब।
हम्म
और रही बात आपने एजुकेशन की बात की थी अभी, kamal nath जी जी kamal nath जी के इतने बड़े बड़े कॉलेज हैं, आप ये बताइए कि chhindwara किसी एक आदमी को एडमिशन दिए क्या उनने?
हम्म हमने नहीं की थी, भाई लोगों ने की थी। आप क्या हम्म chhindwara के लोगों को एडमिशन नहीं मिलता chhindwara के कॉलेज में,
कोई एडमिशन नहीं, बिना पैसे कुछ नहीं,
पैसे फीस तो सब जगह लगती है।
पहले पैसे। अरे साहब तो chhindwara के यहाँ लोग अपना खून पसीना खींच के उनको वोट दे के इस मुकाम पे पहुंचाया ना यहाँ के लोगों ने,
हम्म
chhindwara के लोगों ने पहुंचाया ना उनको केंद्रीय।
हाँ, सांसद chhindwara के लोग बनाए।
हाँ तो भाई chhindwara के लोगों के लिए क्या है, एक कॉलेज chhindwara में नहीं खोले उनने, इतनी फैक्ट्रियाँ थी वो नहीं खोले chhindwara में उनने।
वो देखिए कॉलेज का तो बताते हैं, एनी कॉलेज खुलवाया मैंने इंजीनियरिंग के लिए, एफ डी डी आई खुलवाया, फुटवेयर एंड डिजाइनिंग के लिए, बंद पड़े हुए हैं।
अरे साहब वो तो, वो सब बंद पड़े हुए हैं।
नहीं आज देखिए, मैं आज ही आज आज chhindwara में मेरी और लोगों से बात हो रही थी, यही मानसरोवर कॉम्प्लेक्स का एक इलाका है, वहाँ पे एक मुझे मिले थे व्यक्ति, उन्होंने बताया था उनके दोस्त ने एफ डी डी आई से पढ़ाई की है और अभी उसका उसकी जॉब लगी है, वो कर रहा है गुजरात में जॉब कर रहा है, नब्बे हज़ार रुपये उसकी तनख्वाह है।
इंजीनियरिंग कॉलेज एनी कॉलेज में क्या है? जी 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 हम्म जी
तो आप कह रहे हैं कि पढ़ाई नहीं हो रही है, लोगों को एडमिशन नहीं मिल रहा है, कॉलेज बंद पड़े हैं।
नहीं नहीं पढ़ाई हो रही है, जिनमें जिनमें अपनी काबिलियत थी वो लोग गए आगे।
हम्म
लेकिन kamal nath जी का जो कहना पड़ता है कि यार उन्होंने इतने बड़े बड़े जो बाहर कॉलेज हैं उनके, उसकी एक आध ब्रांच chhindwara में क्यों नहीं खोले उन्होंने?
हम्म हम्म
और चलो ठीक नहीं खोले तो chhindwara के लोगों के लिए कोई सीट क्यों नहीं उसमें आरक्षित की है उनने?
हम्म यहाँ पर जो कॉलेज खुले हैं उनमें सीट आरक्षित होना चाहिए chhindwara वालों के लिए।
भैया यहाँ के कॉलेज में क्यों जाएगा आदमी यार, आप तो कंपटीशन का जमाना है,
हम्म हम्म
बताइए ना आप, यहाँ के कॉलेज में क्यों जाएगा आदमी?
हम्म रोजगार है,
आप सब नए जवान लड़के जितने पढ़े लिखे हुए बेरोजगारी की हालत में घूम रहे हैं, काय का रोजगार है यहाँ पे? गाड़ी भरे, मिस्त्रीगिरी करें, ऑटो चला लें, बड़ा पाव तो बेच ही रहे।
बड़ा भाव बेच रहे हैं। क्या आपकी काय की दुकान है?
<laughs> और क्या नहीं साहब, मैं तो ऐसा है कि बस जब तक मुंह चलेगा मेरा पेट चलेगा वाला काम है। <laughs> जी नहीं नहीं नेता नहीं हूँ, नहीं कार्यकर्ता भी नहीं हूँ मैं तो।
अच्छा, नेता हैं, कार्यकर्ता हैं, किस पार्टी से?
एक मेरे साथ एक छोटा मोटा काम है, मशीन वगैरह चलवाता हूँ मैं।
क्या अभी तो आप कह रहे थे कि हमारा मुंह चलेगा जब तक वो पेट चलेगा।
जब तक मेरा मुंह नहीं चलेगा तो मशीन कहाँ चलेगी?
आप कहाँ तक पढ़े बताओ।
मशीन
मैं सिविल इंजीनियर हूँ और लॉयर भी कंप्लीट कर चुका है मैंने।
बताओ, इंजीनियरिंग भी कर लिए, लॉयर भी बन गए।
हाँ हाँ, जॉब मेरा बिजनेस है कंस्ट्रक्शन का।
<laughs> उसके बाद हमने बिजनेस, अब बताइए आप।
जी।
देखिए, नहीं ऐसे व्यक्ति व्यक्तिगत तौर पर देखिए किसी को किसी के ऊपर वो मत कीजिए आप, है ना।
हर किसी का व्यक्तिगत किसी का वो रहता है। आप किसी को बिजनेस ही करना है तो बिजनेस करेगा, जिनको जॉब करना है वो जॉब करेगा, अपनी अपनी चॉइसें होती है। और बेसिकली देखिए ये जो ये जो चीज़ हुई है
देखिए जॉब अगर नहीं है तो आप इसका वो जो है मतलब खामी जो है वो किसकी है इसमें, kamal nath की है, nakul nath की है या भारतीय जनता पार्टी की सरकार की है?
जी नहीं, हम इसलिए नहीं, kamal nath और nakul nath को इसलिए बोलेंगे, kamal nath और nakul nath जी को इसलिए बोलेंगे कि उनको हम लोगों ने, chhindwara के लोगों ने बहुत चाहे, दिल से चाहे, उनको इस मुकाम जो पहुंचाए, और वो इस काबिलियत थी उनकी।
हाँ हम्म हम्म
उन्होंने इतने बड़े बड़े उद्योग खोले के रखे हुए बाहर, इतने बड़े बड़े कॉलेज उनने खोल के रखे हैं बाहर, chhindwara के लोगों के लिए उनने कुछ नहीं किया।
हम्म हम्म हम्म
ना chhindwara के लिए लोगों के लिए कोई सीट आरक्षित की उनने कि भाई चलो यहाँ हम नहीं खोल रहे, वहाँ आए तो वहाँ आप चल जाओ पढ़ने के लिए, कुछ नहीं।
ये प्रेम मोहब्बत जो आप बता रहे हैं कि kamal nath को आप लोगों ने की है, कब तक उमड़ी है?
साहब पिछले आज तक वही तो करते आए, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि अब प्रेम जो है bunty sahu जी की तरफ है, बदल गया, बदल गया, अब पूरा प्रेम वहीं जाएगा, बस सब उधर ही जाएंगे
प्रेम बदल रहा है, बदल गया, अब उधर ही जाएगा प्रेम पूरा, वोट भी उधर ही जाएंगे। अच्छा, ना खुश हैं पूरे, कम्प्लीटली खफा हो गए हैं पूरे।
भाई, पूरे लोग खफा हैं।
अच्छा हाँ भाई, रोजगार नहीं है, kamal nath ने रोजगार के लिए कुछ नहीं किया।
देखिए ऐसा है कि सबका अपना अपना एक नज़रिया होता है। kamal nath जी ने यहाँ पर जो है बहुत सारी कंपनियाँ खुलवाएँ, पार्ले जी की फैक्ट्री खुली हुई है, उसके बाद आपका कॉल सेंटर जो है एजिस का, जो जिसका नाम अभी बदल के कुछ और रख दिया गया है वो है। तो ऐसा नहीं है कि रोज़गार नहीं है और ऐसा भी नहीं है कि एजुकेशन नहीं है। kamal nath जी ने एफ डी डी I खुलवाया है जो एक नेशनल लेवल का इंस्टीट्यूट है, ठीक है, उसमें बहुत से स्टूडेंट्स हैं। हाँ, हालांकि उनकी बात सही है कि chhindwara के chhindwara के बच्चों के लिए जो है आरक्षण होना चाहिए सीट्स में, कि ज़्यादा से ज़्यादा जो chhindwara के अंडर डेवलप्ड एरिया के बच्चे हैं वो वहाँ पे।
मतलब आपका और हमारे साथ जो भाई जो थे, भाईजान जो थे, उन्होंने बताया कि आरक्षित नहीं है सीट्स यहाँ पर, और chhindwara में कॉलेज खुलवाने का मुख्य मकसद ये है कि chhindwara के बच्चों को मिले पढ़ाई का।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, अब यहाँ पे इंडस्ट्रियल एरिया बना है, नो डाउट बहुत बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया बना है, वो भी रेमंड बोरगांव में।
अगर कॉलेज खुलता और chhindwara के ही लोग नहीं पढ़ पाते। हाँ हाँ, रेमंड का भी आप कह रहे हैं इंडस्ट्री नहीं खुलवाई, रेमंड का तो कहते हैं कि रेमंड मैंने खुलवाया।
chhindwara के लोग जी सुन तो लो, खुल बिल्कुल खुलवाया उनने, लेकिन chhindwara के लोगों को उससे क्या फायदा?
हम्म
टोटल नागपुर महाराष्ट्र के लोग को फायदा है, और chhindwara में सिर्फ वहां पे जितने भी लोग हैं सिर्फ लेबर लेबर के वजह से सिर्फ वहां पे खुली है।
हम्म
उसमें chhindwara के किसी भी बच्चे को ग्रेजुएशन जैसा कंप्लीट हुआ है, उस किसी एक की नौकरी लगी हो तो बताओ,
अच्छा, नौकरियां नहीं मिलती उनकी इंडस्ट्रीज में।
नौकरी नहीं मिलती। लेबर की करो आप, हमारी करो वहां पे जाके,
देखिए बेसिकली बेसिकली उनकी बात सही है कि यहाँ से पलायन करके जाना होता है। बहुत बहुत से लोग होते हैं जिनकी फैमिली में कुछ ऐसी कंडीशन होती है कि वो पलायन करके ना जा सकें, तो उनकी बात इस ये बात सही है कि जो इंडस्ट्री है वो chhindwara सिटी से बहुत दूर है। जैसा कि वो कहना चाह रहे हैं कि जो भी इंडस्ट्री है वो chhindwara के इस इतने एरिए में आए।
अब जैसे रेमंड की बात करें, इन्होंने की थी रेमंड की बात, रेमंड जो है रेमंड जो है रेमंड सौसर वाले इलाके में है, है ना,
पूरा फायदा महाराष्ट्र
जी जा चुके हैं
तो वो अब पांडुरना जिले में जा चुकी है, लेकिन लोकसभा तो फिर भी chhindwara ही है।
जी, बिल्कुल है। लेकिन बेसिकली जो वो कहना चाह रहे हैं कि भाई यहाँ से जो बच्चों का पलायन हो रहा है, जो जो परेशानियाँ आ रही हैं वो वो ना आए।
वो इंडस्ट्रियल एरिया कभी chhindwara के इधर होता
लोग जो इंडस्ट्री इंडस्ट्रीज जो हैं
बेसिकली।
तो उसका कुछ बेनिफिट chhindwara का होता।
chhindwara के chhindwara के ए, chhindwara के अंडर अंडर आ जाएं,
उसकी उसका भौतिक स्थल जो है, ज्योग्राफिकल लोकेशन जो है वो अलग होनी चाहिए थी।
अलग होना चाहिए।
कहने का मतलब ये है कि चौतरफा विकास नहीं हुआ है। सही बात है उनकी। जैसे कि मैंने हिंदुस्तान यूनिलीवर में देखा, रेमंड में मैं गया हुआ था, वहाँ पे जो काम करने वाले लोग हैं वो फोर्टी प्लस वाले हैं। वहाँ पे आपको यूथ काम करते हुए नहीं दिखेगा। फोर्टी प्लस जो इनकी और फिफ्टी प्लस जिन्होंने अपनी जवानी और अब बाकी का वक्त भी उसी के लिए वक्फ कर दिया, वहाँ पे आपको कोई यूथ नहीं दिखेगा। आज आबादी में सबसे ज़्यादा यूथ है और यहाँ कहीं ना कहीं लैक करते हैं कि जहाँ I T park होना चाहिए, जहाँ कुछ ऐसी इंडस्ट्री होना चाहिए कि युवाओं का स्किल का यूटिलाइजेशन हो सके, हाँ, तो ऐसा विजन, ऐसा पर्सपेक्टिव और ऐसा रोल मॉडल रख के अगर आज भी अपने चुनावी वादों में ये बात कहे तो कहीं ना कहीं ये आश्वासन हो कि हाँ ये कर देंगे। मुझे दोनों तरफ से ये चीज़ नहीं दिखती कि कोई ये विजनरी चीज़ ऐसा रखे।
भारतीय जनता पार्टी की तरफ से भी नहीं और कांग्रेस की तरफ से भी,
लोकल लीडर की बात कर रहा हूँ मैं, लोकल लीडर की, आप इस नेशनल लेवल पे बात नहीं है।
bunty sahu और कम, nakul nath.
क्योंकि जहाँ एक घड़ी में ये भी देख लेता हूँ कि आए दिन हर हफ्ता पंद्रह दिन में नियुक्ति पत्र देते हुए nakul nath जी, kamal nath जी को देखोगे आप शिकारपुर में कि ये बैंगलोर जा रहा है या अहमदाबाद जा रहा, कोई फॉरेन ही चले गया, क्योंकि वो उन्होंने पढ़ाई बाहर से करी और वो बाहर जा रहे हैं, बस जरिया ये लोग बने। लेकिन कहीं ना कहीं ये खामी भी बेश
भैया जिन जिन लोगों ने नियुक्ति पत्र लिए बाहर जाने के लिए, वो बेचारे chhindwara में दिख रहे हैं। उसके बाद वो नियुक्ति पत्र लेके chhindwara में ही है, बाहर नहीं गए। <laughs>
ज़मीनी हकीकत, जिस जिस शख्सियत की आप बात करें, मेरे कुछ दोस्त हैं वो बाहर है, कुछ आपकी नज़र में जो होंगे वो इस तरह से, मैं आपकी बातों का किसी भी तरह खंडन नहीं करता, अपना अपना एक्सपीरियंस है, बट ज़रूरत हर जगह है।
खंडन नहीं कर सकते हैं।
नाम क्या आपका?
मोहम्मद आमिर।
हाँ, वही बात मैं कह रहा था कि स्किल आज हिंदुस्तान हो या फिर हमारा chhindwara हो, युवाओं की आबादी सबसे ज़्यादा है। कहते हैं युवा देश है, युवा शहर है, तो वो वक्त ना हो जब बुजुर्गों की आबादी सबसे ज़्यादा हो, जिनकी जवानी यूटिलाइज नहीं हो पाई, उनका बुढ़ापा क्या यूटिलाइज होगा, वो तो भाव वो बोझ ही होंगे एक तरीके से।
शुरुआत में आपने एक बहुत बढ़िया सी शायरी सुनाई थी, मामला बड़ा गर्मा गया है, गंभीर हो गया है, हाँ कुछ एक शायरी सुना दो फिर इस वीडियो को ख़त्म करेंगे।
कि कभी आना हम तुम्हें मोहब्बतों का अखाड़ा दिखाएंगे, कि कभी आना हम तुम्हें मोहब्बतों का अखाड़ा दिखाएंगे, अरे पूरे हिंदुस्तान में नहीं मिलेगा ऐसा हम तुम्हें chhindwara दिखाएंगे, कि पूरे हिंदुस्तान में नहीं मिलेगा ऐसा हम तुम्हें chhindwara दिखाएंगे। और यहाँ का इंसान कैसे जीता है कि दियों में, मोमबत्तियों में, नमाजों में जीता हूँ मैं, अपने कागज़ों मैं अपने लिखे हुए कागज़ों के अल्फाजों में जीता हूँ, अजब रस्म है अजब रिवाज़ों में जीता हूँ, मैं उड़ते हुए ख्वाबों के परवाज़ों में जीता हूँ, हाँ मैं chhindwara शहर का आदमी हूँ, बुलंद इरादों में जीता हूँ। यहाँ से कुछ फासला तय करोगे तो शहीद मेजर अमित ठेंगे का वो स्मारक मेरे वतन की शान है, हमें याद दिलाता उनका बलिदान है। और ठीक इसके सामने एक पुलिस का मैदान है जहाँ बुजुर्गों और बच्चों का एक अलग सा मेल है, और ये मैदान की खासियत ही तो तरह तरह के खेल है कि ठीक उसके पीछे यीशु मसीह का दरबार है जो हमें खुशनुमी खुशनुमा ज़िंदगी जीने के पैगाम देते हज़ार है कि यहाँ हर त्यौहार खुशियों के साथ बनाए जाते हैं। यहाँ दिवाली, क्रिसमस हो या फिर ईद हो, हर त्यौहार साथ बनाए जाते हैं। यहाँ स्वच्छता, खेल कूद का रहता हरदम पखवाड़ा है, तो कहीं बुजुर्गों की विरासतों का रखे संभाल बादल वही chhindwara है। यहाँ बस्ती फिजाओं में मधुर गीतों की वो आकाशवाणी है, तो सुकून इबादत की वो गूंजती गुरुद्वारा की गुरुवाणी है। और अब इन सब फासलों को तय करके आगे बढ़ा हूँ मैं, कि इन सब फासलों को तय करके आगे बढ़ा हूँ मैं, एक बेहतरीन सी लजीज सी खुशबू के आगे सामने आकर खड़ा हूँ मैं। पता है क्या आदिल भाई की बिरयानी, कि यहाँ कि यहाँ के हर नॉन वेजिटेरियन को आदिल भाई और पिंडे भाई की बिरयानी का शौक है।
क्या? बिरयानी।
और वहाँ से कुछ फासला तय करोगे तो हुसैन की शहादत को याद दिलाता करबला चौक है। और मेरे शहर के और मेरे शहर के पकवान की ही तो तरह तरह की पहचान है, तो कहीं कहीं बनारसी का तो कहीं पवन चाटी का पान है। अरे मेवाड़ की लस्सी है, राजपुरोहित की कचौड़ी है, शंकर भाऊ का शंकर भाऊ का पोहा है, अशफाक भाई की चाय है, मोहम्मद भाई की चाय, यहाँ की शान है, जान है। और इन सब फासलों को तय करके अब मैं छोटे तालाब आ पहुँचा हूँ मैं कि इन सब फासलों को तय करके छोटे तालाब आ पहुँचा हूँ मैं, जहाँ सांझ के वक्त वो परिंदों की सुकून भरी आवाज़ है। अभी इस वक्त में एक अलग ही साज है, वो ठहरा पानी मानो लगता शांत समंदर सा है। यहाँ की आगोश में अभी एक अलग मंजर सा है। कि तभी ये सब बातें मेरे दिमाग में चल रही थी, तो कहीं ना कहीं ये कमी खल रही थी कि क्यों कि क्यों कोई बच्चा हायर हायर एजुकेशन के लिए दूसरी सिटी प्रेफर करता है। अरे बुरा लगता है जब कोई डॉक्टर किसी मरीज को इलाज के लिए नागपुर रेफर करता है, कि बुरा लगता है जब कोई डॉक्टर किसी मरीज को इलाज के लिए नागपुर रेफर करता है। जिनके पास पैसा होता है वो तो पल भर में दौड़ जाते हैं, गरीबी के मारे आज भी कहीं यही दम तोड़ जाते हैं, कि गरीबी के मारे आज भी कहीं हम यही दम तोड़ जाते हैं। तो कहीं तो यही सब खट्टी मीठी यादों को समेटे यहाँ से घर जाने की राह चुनी मैंने। तभी अचानक से एक बेबस सी आवाज़ सुनी मैंने, और आवाज़ ने कहा मुझसे नज्म चुराते हो, आवाज़ ने कहा मुझसे नज्म चुराते हो, कभी हकीकत का ताना तो बुन लो, पर मेरी कहानी भी किसी नज्म से, नज्म से कम ना थी। मैंने कहा ये नजराना तो सुन लो कि ये कौन है जो शाम की फिजाओं में नाराजगियां घोल रहा है, ये कौन है जो नजर तो नहीं आ रहा लेकिन आबो हवाओं में कुछ बोल रहा है। तो आवाज ने कहा मैं न मालूम कितने पंछियों का हौसला हूँ, बसर हूँ मैं, तुम्हारी कलम की किताब से निकले अल्फाजों का हुनर हूँ मैं, जिनका आसमान है नहीं भी है उनका छत हूँ घर हूँ मैं, और जिसे देख के तुम रोज अनदेखा करते हो ना, तो लोग कह रहा हूँ chhindwara शहर हूँ मैं, chhindwara शहर हूँ मैं, chhindwara शहर हूँ मैं।
तो इस शायरी के साथ इस चर्चा को करते हैं समाप्त। यहाँ पर chhindwara के अलग अलग भिन्न भिन्न रंग हमको देखने को मिले। शायरी से शुरुआत करते हुए, शायरी पर ख़त्म करते हुए, बीच में रोज़गार की बात की, एजुकेशन की बात की, हकीकत की बात की, विकास कहाँ तक पहुँचा है, kamal nath का जिस विकास मॉडल की congress दावा करती है वो कहाँ है, भारतीय जनता पार्टी क्या कर रही है, उनकी सरकार क्या कर रही है, इन सभी पे चर्चा करते हुए इस वीडियो को, इस रिपोर्ट को आप तक लेकर आया था मैं शेख नावेद। आप देख रहे हैं The Lallantop की चुनाव यात्रा। कैमरे पर मेरे साथ हैं स्थानीय दीप सहिलवार और आप देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।